हेलो एव्रिवन वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल कैसे हैं सभी लोग आई हो पच्छे होंगे चलिए आज फिर आपके लिए बॉलिवुड की कुछ और इंट्रेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ आई होप आपको पसंद है 1920 की स्टाइल साड़ी पहन कर निकली आलिया भट नेचर से जुड़ी है खासियत दुनिया को दिखाई भारतिय कल्चर की जलग आलिया भट किसी फैशन क्यों इन से कम नहीं है वह ग्लोबल आइकॉन बन चुकी है गैल गैडोट संग हाट आप स्टोन के जरिये उनकी पॉपलेरिटी पहले से और भी जादा बढ़ गई है उनकी इंटरनेशनल लेवर पर करोडों की फैन फॉलॉइंगे बॉलिवुड स से हॉलिवुड तक सफरते करने वाली आलिया मैट गाला 2024 के रेड कार्पेट पर पहुँच गई है मैट गाला के रेड कार्पेट पर उन्होंने अपनी खुबसूरती का जल्वा बिखेर दिया है उन्होंने मशूर फैशन डिजाइनर सब्वे साची की डिजाइनर की हुई डिजाइन की हुई साड़ी को मैट गाला 2024 के लिए चुना था इसमें वे बहुत खुबसूरत लगी उन्होंने अपने लुक से सबको हैरान कर दिया है बेटी रहा होने के बाद उन्होंने पहली बार मैट गाला में वॉक किया है आलिया भट ने जैसे ही मैट गाला के रेड पिडेंस देखते ही बन रही थी आलिया भट ने इस साड़ी को फैशन डिजाइनर सब्यसाची से डिजाइन किया है यह साड़ी 1920 के दसक के दौर की है साड़ी में फ्लोरल प्रिंट और अन्य ऐसी कई चीज़ें जो की नेचर से जुड़ी है आलिया ने इस साड़ी के जरि कला आनंते समय और सावधानी से बनाई गई चीज़ें हमेशा रह सकती है इस वैश्विक इवेंट पे भारतियों की जर्नी ने ड्रेस या आउटपिट को अपना ही जीवन बना लिया है आलिया बट ने लिखा कि साड़ी की तरह कोई भी चीज ट्रेडिशन और इनोवेशन का सिंबल नहीं है सब्वे सची के हाथों के जरिए इस नजरिये से इस साड़ी को पूरा रूप मिला है साड़ी के लिए हमने रॉयल भारतियों से प्रेड़ना ली और अतीत के साथ भविस्ते से जोड़ कर देखा आले बट ने आगे का कि साड़ी के लिए हमने कठीन क्रा भी आकाश और समुद्र का प्रतिनिद्व करता है और प्रकर्ती की सुन्दरता डेडिकेट करता है इस खुबसूरत साड़ी को बनाने में मास्टर सिल्पकारों कड़ाई करने वालों कलाकारों रंग रेजों सहित 163 लोगों ने बनाया है इसे बनाने में 1965 घंटे लगे है जैसे ही ये साड़ी पहनी मेंने से बनाने वालों के प्रति आभार मैसूस के आई ये साड़ी असीम प्रेम और कठिन परिक्ष्रम का प्रणाम है आपको इस स्टोरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा अगर आपको इस स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक टाइब शेयर करना ना भूलें तैंक्स पर वाचिंग बबाई